हमारे पास कई तरह के साबुन हैं, लिक्विट सोप हैं, खुश्बू वाले सोप हैं, मौस्चुराइजिंग सोप भी हैं, लेकिन साबुनों के इतने सारे विकल्प के बीच ये कैसे पता लगाएं कि कौन साब बेस्ट है? अगर रसायन शास्त्र की बात करें तो हर साबुन कोरोना वाइरस के खिलाफ कारगर होता है कोरोना वाइरस की बाहरी सतह चर्बी वाली होती है, जिससे साबुन और पानी असल में तोड़ देते हैं, जिससे वाइरस बेसर हो जाता है साथ ही साबुन और डिटरजेंट के धोने से हाथों पर मौझूद बचा-खुचा वाइरस भी पानी के साथ बह जाता है तो हम कैसे पता लगाएं कि उनमें सबसे अच्छा कौन है आजकल जब हमें अपने हाथों को ज्यादा बार धोना पड़ता है ऐसे में हमें ऐसा साबुन इस्तिमाल करना चाहिए जो त्वचा को रूखा नहीं होने देता ऐसे में अगर हमारी त्वचा कटी-फटी है तो वाइरस आसानी से शरीर के भीतर प्रवेश कर सकता है साथी ऐसी तवचा पर साबुन और सानिटाइजर से जलन होने लगती है ऐसे में बार-बार हाथ दोना मुश्किल हो जाता है और खत्रा बढ़ जाता है अगर आपके तवचा सेंसिटिव है तो आप ऐसा साबुन इस्तिमाल करें जिसमें कम चीज़ें मिली हों क्योंकि सोप में जितनी ज्यादा चीज़ें मिली होंगी रियक्शन का खत्रा उतना ही ज्यादा होगा लेकिन सबसे जरूरी है कि आप थोड़ी थोड़ी देर पर हाथ जरूर दोते रहें अगर आपके घर में बच्चे हैं और हाथ धोने से बच्चते हैं तो उन्हें कोई फन सोप दें जिसे वो इंजॉई कर सकें